इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं पिताजी स्वर्गीय श्री नागरदास जी टिम्बडिया एवं माताजी स्वर्गीय रीवा बहन जी टिम्बडिया की पुण्य स्मृति में उनकी पुत्र वधू श्रीमती रूपा जी टिम्बडिया एवं परिवार, राजकोट, गुजरात।
नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु। नमो अरिहंताणं नमो सिद्धाणं नमो आर्याणं नमो वज्रायाणं नमो लोये सव्यसाहुणं। ओकारं बिंदु संयुक्तं नित्यं ध्यायन्ति योगिनः कामदं मोक्षदं चैव ओंकाराय नमो नमः। अविरल शब्द घनोग प्रक्षालित सकल भूतल मल कलंका मुनिभिरुपासित तीर्था सरस्वती हरतु नो दुरितान्। अज्ञानतिमिरान्धानां ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्री परम गुरुवे नमः। परंपराचार्य गुरुवे नमः। सकल कलुष विध्वंसकं श्रेयसां परिवर्धकं धर्म संबंधकं भव्य जीव मनः प्रतिबोधकारकं पुण्य प्रकाशकं पाप प्रणाशकमिदं शास्त्रं श्री संयम प्रकाश नामधेयम्। अस्य मूल ग्रंथकर्तारे श्री सर्वज्ञ देवा, तदुत्तर ग्रंथकर्तारे श्री गणधर देवा प्रति गणधर देवा। तेषां वचनानुसारम् आसाद्य आचार्य श्री कुंद कुंदामनाय आचार्य सूर्यसागरेण विरचितं श्रोतारः सावधानतया शृण्वन्तु। मंगलं भगवान वीरो मंगलं गौतमो वणी मंगलं कुंद कुंदाद्यो जैन धर्मोस्तु मंगलम। सर्वमंगल मांगल्यं सर्वकल्याणकारिकं प्रधानं सर्वधर्माणां जैनं जयतु शासनं जैनं जयतु शासनं जैनं जयतु शासनम। संयम प्रकाश नाम का यह ग्रंथ है। आचार्य सूर्य सागर जी महाराज साहब द्वारा लिखी गई यह सुंदर रचना है और इस पूरे प्रसंग में छोटी छोटी सी बातें जीवन निर्माण के लिए सिखाई जा रही थी। उन्हीं चर्चाओं में हमने विगत दिनों में निर्माल्य के संदर्भ में बहुत गंभीर विषय को देखा कि आखिर जिन मंदिर में यदि कोई वस्तु उपयोग में आ रही है तो हम उसे व्यक्तिगत उपयोग में ना लेवें, हमारे उपयोग में वो काम में नहीं आवे। वो चीज़ बहुत दोष के भागीदार होते हैं ऐसे जीव जो जिन मंदिर की वस्तुओं को अपने उपयोग में लेते हैं। धर्म या धर्म क्षेत्र में निकाला गया पैसा अपने व्यक्तिगत उपयोग में न आवे।
दान के लिए घोषणा की गई राशि तुरंत ही दे दी जावे। इस तरह के छोटे छोटे से विषय थे। फिर एक दिन का विषय कुछ ऐसा भी आया था जिसमें यह बात भी कह दी थी कि जिनेंद्र देव की प्रतिमा को एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित नहीं करें, क्षेत्र से क्षेत्रांतर भी उन प्रतिमाओं का नहीं होना चाहिए, क्योंकि वो भी योग्य विधि मुहूर्त पूर्वक ही विराजमान होती हैं। जो प्रतिमाएं योग्य विधि और मुहूर्त पूर्वक विराजमान हुई हैं, उन प्रतिमाओं को फिर मुहूर्त बदल जाना ये बिल्कुल अनुचित है। इसलिए वो दोबारा विराजमान करेंगे, एक दो दिन के लिए हटा ली है, तो इस तरह के कार्य करना योग्य नहीं है। इसके पश्चात कल जो हमने विषय यहाँ प्रारंभ किया है उसमें जिनेंद्र देव के अभिषेक संबंधी प्रकरण है। हम ऐसा भी कह सकते हैं प्रक्षाल की चर्चा है। प्रक्षाल और अभिषेक, इन दोनों में शब्द में क्या अंतर है, हमने वो चर्चा भी आपके बीच में की। माने जो प्रक्षाल होता है वो प्रतिमा की शुद्धि की दृष्टि से होता है, और जो अभिषेक होता है वो जीवन काल में होता है। जीवन काल में कभी प्रक्षाल नहीं होता, और भगवान बन जाने के बाद जो प्रतिमा है उस प्रतिमा का प्रक्षाल ही होता है, उसे अभिषेक भी कह दिया जाता है कभी कभी। सो कथन मात्र की ही भिन्नता है, इसमें और कुछ नहीं समझना चाहिए। कभी हम प्रतिमा प्रक्षाल पाठ कह देते हैं, कभी हम जिनाभिषेक पाठ कह देते हैं, कभी अभिषेक और कभी प्रक्षाल, दोनों ही तरह के शब्दों का प्रयोग होता है। इस संबंध में कुछ प्रश्न यहाँ उठ रहे हैं। पेज नंबर 407 पर जो प्रकरण चल रहा है उसमें एक प्रश्न उठाया है। नीचे नीचे दो प्रश्न दिख रहे हैं, दोनों ही प्रश्न पढ़ेंगे अभी अपन। पहला प्रश्न है, ये उन लोगों के द्वारा किया गया प्रश्न है कि भगवान का प्रक्षाल नहीं होना चाहिए, भगवान का अभिषेक नहीं होना चाहिए। ऐसे लोग हैं दुनिया में, वो ये कहते हैं कि भगवान का अभिषेक नहीं होना चाहिए। क्यों नहीं होना चाहिए? प्रक्षाल ही नहीं होना चाहिए। ऐसे भी लोग हैं दुनिया में। कारण क्या है? ये अति शुद्धतावादी लोग हैं जो ये कहते हैं कि शुद्धता बहुत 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 मात्रा में, क्योंकि बिल्कुल भी अशुद्धि नहीं हो, बिल्कुल भी पाप नहीं लगे, बिल्कुल भी दोष नहीं लगे, इस तरह की बात वे लोग बताते हैं। देखिए यहाँ प्रश्न है, भगवान की मूर्तियाँ जो वेदी में विराजमान हैं, भगवान की मूर्तियाँ जो वेदी में विराजमान हैं, वे नग्न अवस्था मुनि मुद्रा को लिए हुए हैं। भगवान की प्रतिमा और दिगंबर संप्रदाय में मुनियों के लिए स्नान का सर्वथा निषेध किया गया है। मुनिराज तो स्नान करते नहीं, मुनिराजों के तो 28 मूल गुणों में एक अस्नान नाम का मूल गुण है, 7 शेष गुणों में 28 मूल गुणों में एक अस्नान है। इसका मतलब मुनिराज के लिए निषेध किया गया है स्नान का, माने उन्होंने जीवन पर्यंत नहाने का त्याग कर दिया है मुनिराज ने। अब वे जीवन भर नहीं नहाएंगे, इसका मतलब अब वे देह की शुद्धि नहीं करेंगे, अब वे निरंतर आत्मशुद्धि के मार्ग पर बढ़ते चलेंगे। शरीर की शुद्धि कितनी भी कर लो, शरीर शुद्ध होता भी तो नहीं है। तो यहाँ इन्होंने ये बात कह दी कि भाई मुनि अवस्था के अंदर निषेध किया है और एक जल की बिंदु में असंख्य जीव माने हैं। ओहो, माने एक पानी की बूंद में असंख्यात जीव होते हैं। 36,450 जीव जो वैज्ञानिकों के द्वारा गिने गए हैं वे तो त्रस जीव गिने गए हैं। वास्तव में तो सूक्ष्म रीति से विचार करें तो केवल ज्ञानियों के ज्ञान में असंख्यात जीव झलके हैं। तो जिन प्रतिमा को जल से अभिषेक क्यों किया जाता है? इस कारण अभिषेक नहीं करना चाहिए भाई। एक तो मुनि अवस्था के बाद की अवस्था है, भगवान बन गए हैं, तो उस अवस्था के अंदर अभिषेक करना कैसे बनेगा? भगवान का तो अभिषेक होता नहीं है, बालक का होता है, युवा अवस्था के अंदर होता है। तो ये तो मुनि अवस्था की बात की, जब मुनि नहीं नहाते हैं तो तीर्थंकर परमात्माओं की ये बात होनी ही नहीं चाहिए भगवान की प्रतिमाओं में। ऐसा प्रश्न कर रहा है एक प्रश्नकर्ता, उसका जवाब दे रहे हैं, भैया प्रतिमा तो भगवान की है, तुम कह रहे हो मुनि अवस्था में त्याग होता है नहाने का, तो नहाने का त्याग तो मुनि अवस्था में है और प्रतिमा तो भगवान की है, और वो 13वें गुणस्थानवर्ती अनंत भगवान होते हैं, न कि छठे गुणस्थानवर्ती मुनि की। माने प्रतिमा छठे गुणस्थानवर्ती मुनि की नहीं है, प्रतिमा तो त्रयोदश गुणस्थानवर्ती अरिहंत की है। एक और तथ्य की तरफ मैं यहाँ ध्यान आकर्षित करना चाहता हूँ। यहाँ जो सूर्य सागर जी महाराज साहब ने लिखा है, न कि छठे गुणस्थानवर्ती मुनि की प्रतिमा, माने प्रतिमा भगवान की है। क्या प्रतिमा भगवान की है, प्रतिमा मुनिराज की नहीं है। इससे मैं ये कहना चाहता हूं कि मुनिराजों की प्रतिमा नहीं होती है, मुनिराजों की प्रतिमा नहीं बनती है। मुनिराजों की प्रतिमा सामान्य मुनि के रूप में तो बनेगी, जैसे देवगढ़ में है उपाध्याय परमेष्ठी की प्रतिमा, देवगढ़ में उपाध्याय परमेष्ठी की प्रतिमाएं ऐसी तो मिलेगी, लेकिन उन उपाध्याय परमेष्ठी की जिनकी वो प्रतिमाएं, उनका नाम क्या था? बोले नाम नहीं, नाम से नहीं हो सकता, नाम से कैसे चलेगी बात? क्योंकि छठे सातवें गुणस्थानवर्ती मुनि, देखो कुंदकुंदाचार्य देव की भी प्रतिमा हो ना क्या, तो वो उस काल में कुंदकुंदाचार्य देव की भी प्रतिमा नहीं बन सकती थी, क्योंकि पता नहीं। और सामने यदि कोई मुनिराज मौजूद हैं और हम उनकी प्रतिमा बना करके विराजमान कर देवें तो बिल्कुल अयोग्य है, आगम उसकी स्वीकृति नहीं देता। इसलिए आगम स्वीकृति नहीं देता क्योंकि अभी पंचम काल चल रहा है, चौथा होता तो भी नहीं, ये तो अभी छठे सातवें गुणस्थानवर्ती मुनिराज है ना, और परिणाम तो सबके बदलते रहते हैं, क्या पता किसी के परिणाम विचलित हो जाएं तो आपने प्रतिमा बना करके विराजमान कर दी, बाद में वे परिणामों से भ्रष्ट हो गए, उनका गुणस्थान गिर गया। अब वो प्रतिमा फिर कैसे कैसे पूज्य होगी वो स्थिति। लोग, अरे अभी तो स्थितियां देश में तो स्थितियां बहुत कई तरह की विचित्र प्रकार की बन गई हैं जगह जगह, लेकिन मैं तो यहाँ ये कहना चाह रहा हूँ, क्यों नहीं परंपरा रही? मुनिराजों के भी व्यक्तिगत नाम से पूजाओं की परंपरा नहीं रही अपने प्राचीन काल से। हमारे यहाँ जैन मंदिरों में देवशास्त्र गुरु की पूजा तो होती है, लेकिन कभी ऐसा नहीं होता कि वो किसी भी मुनिराज का नाम लेकर के कि वे पूज्यपाद मुनिराज की पूजा, अकलंक मुनिराज की पूजा, समंत भद्राचार्य की पूजा, देखिए आपने कभी? कभी नहीं होती। उमा स्वामी आचार्य की पूजा की क्या आपने कभी? यही नहीं, उमा स्वामी आचार्य की पूजा, ये क्या चक्कर है? पिछले 2000 वर्षों में कितने मुनि, हजारों लाखों मुनि हुए होंगे, लेकिन उनमें से हमने कभी पूज्यपाद आचार्य की पूजा नहीं करी, हमने कभी योगेंद्र देव आचार्य की पूजा नहीं करी, है ही नहीं। हमने कभी नेमीचंद्र सिद्धांत चक्रवर्ती आचार्य की पूजा न करी, न बनाई, न देखी, कभी हुई नहीं। क्यों नहीं? क्योंकि मुनिराज की यदि पूजा होवे तो अभी तो पता नहीं है ना उनके गुणस्थान का, उनके अंतरंग परिणाम का, उनके औदयिक भाव का। तो मुनिराज की प्रतिमा हो सकती है, लेकिन किसी व्यक्तिगत मुनिराज की नहीं हो सकती है।
ख्याल में आ रही है बात? इसलिए महाराज साहब की पंक्ति पढ़ी है मैंने तो यहाँ जो इन्होंने लिखा है, भगवान की प्रतिमा तो भगवान की होती है, त्रयोदश गुणस्थानवर्ती अरिहंत की, न की छठे गुणस्थानवर्ती मुनि की। ये सूर्य सागर जी महाराज लिख रहे हैं। उनके मूल गुणों में एक ऐसा मूल गुण होता है मुनिराज के मूल गुण में, जो यावत जीव स्नान त्याग रूप है। ये मुनिराजों के जीवन में स्नान त्याग रूप ऐसा मूल गुण है, इसकी बात यहाँ कही गई। देखिए आप, फिर कह रहे हैं तो छठे गुणस्थानवर्ती मुनि ही स्नान नहीं कर सकते, तो केवल ज्ञानशाली की आदर्श रूप प्रतिमा का स्नान किस प्रकार संभव हो सकता है? वे तो समोशरण में अंतरिक्ष रहते हैं। प्रश्न कर रहा है शिष्य, उसका जवाब दिया। सद्दृष्टयः प्रकुर्वन्ति चाभिषेकं जिनस्य ये जन्म स्नानं च ते प्राप्य मेरो यान्ति शिवालयम्। प्रश्नोत्तर श्रावकाचार्य का यह उदाहरण प्रस्तुत किया। जो सम्यक दृष्टि पुरुष भगवान जिनेंद्र देव का अभिषेक करते हैं, ओहो धन्य है वे जीव, सम्यक दृष्टि करते हैं। सम्यक दृष्टि जीव रोजाना जिनेंद्र देव का प्रक्षाल करते हैं। जो सम्यक दृष्टि पुरुष भगवान जिनेंद्र देव का अभिषेक करते हैं, वे मेरु पर्वत पर जन्माभिषेक पाकर मोक्ष में जा विराजते हैं, विराजमान होते हैं, अर्थात वे तीर्थंकर होते हैं। मेरु पर्वत पर उनका जन्माभिषेक किया जाता है और अंत में वे मोक्ष जाते हैं। वाह, भगवान की पूजन करने वाला पूज्य बन जाता है, ऐसे शब्द हैं ये। भगवान का प्रक्षाल करने वाला ऐसा बन जाता है कि भविष्य में उसका प्रक्षाल किया जाता है। भगवान की भक्ति करने वाला ऐसा बन जाता है भविष्य में कि उसकी भक्ति होने लग जाती है। ये भगवान की सच्ची भक्ति करने के फल हैं। जो जीव भगवान की भक्ति करेगा वो जीव अल्पकाल में ऐसा हो जाएगा। जो जीव भगवान की पूजन करेगा वो पूज्य हो जाएगा, ऐसा है। देखिए, मेरु पर्वत पर उनका जन्माभिषेक हो जाता है और अंत में वे मोक्ष प्राप्त करते हैं। कहा भी है और श्लोक दिया है, जिनांगम स्वच्छ नीरेण क्षालयन्ति स्वभावतः येति पापमलं तेषां क्षयं गच्छति धर्मतः। जो स्वभाव से ही स्वच्छ जल है उससे भगवान जिनेंद्र देव की प्रतिमा का अभिषेक करते हैं। उस धर्म की महात्म्य से उनका समस्त पाप कर्म नष्ट हो जाता है। देखिए आप, स्वभाव से ही स्वच्छ जल और जिनेंद्र देव की प्रतिमा का अभिषेक और उसके माध्यम से ऐसी महिमाएं, जिनेंद्र अभिषेक की ऐसी महिमाएं हैं, जिनेंद्र देव के अभिषेक करने का ऐसा महात्म्य है कि उससे समस्त पाप कर्म नष्ट हो जाते हैं। भाई साहब, ये तो समागम मात्र से परिणाम बदल जाते हैं, हम क्या बताएं आपको।
ज्ञानियों के समागम में रहने वाले जो जीव होते हैं उनके भाव अपने आप सुधर जाते हैं, उनके परिणाम सुधर जाते हैं, उनके भावों में विशुद्धि आने लगती है। संतों के समागम में, ज्ञानियों के समागम में, मुनिराजों के समागम में, नवीन जी साहब, जो जीव साधर्मियों के, आप देखिए प्रसंग उठा करके देखिए, आपको ऐसे पुराणों में बहुत सारे प्रसंग मिल जाएंगे। अनुमोदना करने वाले, तत्व ज्ञान की अनुमोदना करने वाले, भेद विज्ञान की अनुमोदना करने वाले, सम्यक दर्शन की अनुमोदना करने वाले, ओ धन्य है ऐसे जीव। ऋषभदेव स्वामी को आहार दान दिया था पिछले भव में, जब वे वज्रजंग और श्रीमती के भव में थे, पिछले भव में राजा रानी थे, और उन्होंने आहार दिया था। और आहार देते हुए चार पशुओं ने उनके आहार दान को देखा था। चार पशुओं ने आहार दान देख करके उसकी अनुमोदना की। शेर ने देखा, नेवले ने देखा, चार पशु थे ना वो। अब चार चार जानवर देख देख करके अनुमोदना प्रशंसा कर रहे हैं, ओ मुनिराज का आहार हो रहा है, ओ मुनिराज का आहार हो रहा है, धन्य है मुनिराज का आहार हो रहा है। इतनी सी बात को देख करके जिसने प्रशंसा की, भविष्य में भगवान और मुनिराज बनने जैसी पात्रता हो गई उनके जीवन में, सिर्फ समागम मात्र से। आप देखिए, ज्ञानियों के समागम में रहने वाले लोग स्वयमेव ज्ञानी हो जाते हैं। अनुमोदना मात्र के अंदर ऐसा स्वयमेव हो जाता है। ये भी यहाँ लिख रहे हैं, जिनेंद्र देव की प्रतिमा का जो अभिषेक करते हैं, उस धर्म के महात्म्य से उनका समस्त पाप कर्म नष्ट हो जाता है, पाप ही नष्ट हो जाता है उनका। और भी कहा है, और भी बातें बतलाते हैं जिनाभिषेक के महात्म्य के संदर्भ में। और विशेष सुनिए। अभिषेक में हम नित्यम सुरनाथा सुरै समम द्वि द्वि प्रहर पर्यंत मेकैक दिशि शांतये कनत कांचन कुंभस्य निर्गतै निर्मलाम्बुवि महोत्सव शतैर्वाद्यैर् जय कोलाहल स्वनैः नित्यं कुर्वते भूत्या विश्वविघ्न हरं शुभम जिनेन्द्र दिव्य बिम्बानां गीत नृत्य स्तवै सह। देवों सहित इंद्र हैं जो एक एक दिशा में ये सब अभिषेक और प्रक्षाल के संबंध में प्रमाण प्रस्तुत कर रहे हैं। अभिषेक के संबंध में प्रमाण प्रस्तुत किए जा रहे हैं, प्रक्षाल के संदर्भ में प्रमाण प्रस्तुत किए जा रहे हैं। जिनाभिषेक के संदर्भ में देवों के साथ में इंद्रों ने आकर के एक एक दिशा में दो दो प्रहर, एक प्रहर होता है 3 घंटे का, दो पहर होते हैं 6 घंटे, तो दो पहर माने सूर्योदय से जब दोपहर बीत जाते हैं तो अपन दोपहर कहने लगते हैं उसे, दोपहर हो गई दोपहर। दोपहर माने तीसरे पहर माने 3 बजे के आसपास, दोपहर माने 12 बजे, 12 12:30 बजे के आसपास, 1 बजे के आसपास दोपहर। सुबह 7 बजे सूर्योदय हुआ है तो 1 बजे दोपहर होगी। तो ये कह रहे हैं दोपहर तक अशुभ कर्म की शांति के निमित्त जिनेंद्र के दिव्य बिम्बनी का गीत, नृत्य, स्तवन तथा अनेक वादित्र और अनेक उत्सव सहित जय जयकार शब्द रूप कोलाहल संयुक्त कांतिमान स्वर्ण कुंभनी के मुख से निकलता निर्मल जल कर निरंतर विघ्न को हरता शुभ महान अभिषेक नित्य करे हैं। ये सब बड़े सुंदर विशेषण देकर के यहाँ ये चर्चाएं की है, जिसमें कहा है जब जिनेंद्र देव का अभिषेक होता है तो पानी झरता हुआ ऐसा लगता है अशुभ कर्म झर रहे हों। बाहर में जल की धारा छोड़ी जा रही है, बाहर में जिनेंद्र देव की प्रतिमा का प्रक्षाल किया जा रहा है और मानो पवित्र परिणामों के माध्यम से देव लोग अपने पापों का प्रक्षालन कर रहे हों। ऐसा महसूस होता है कि दिव्य बिंबों का प्रक्षाल किया जा रहा है, नृत्य किए जा रहे हैं, स्तवन किया जा रहा है, वादित्र बजाए जा रहे हैं, अनेक उत्सव सहित जय जयकार हो रहा है। सारा वातावरण कांतिमय हो गया है। स्वर्ण कलशों में भरकर जल, निर्मल जल से निरंतर ऐसा लगता है कि शुभ महान अभिषेक सर्व प्रकार के विघ्नों को हरण कर रहा हो। ऐसा नित्य करें। ऐसे देव लोग रोजाना अभिषेक किया करते हैं वहां। इंद्र देवों सहित उल्लिखित प्रकार से भगवान का अभिषेक करता है, माने इंद्र रोजाना अभिषेक करता है और ऊपर कहे गए प्रकार से करता है। तदनुसार भव्य प्राणी भी भगवान का अभिषेक करते हैं। ये उल्लिखित पद्य श्री सकल कीर्तिकृत सिद्धांत सार से के दिए गए हैं। माने एक सकल कीर्ति मुनिराज द्वारा लिखा गया सिद्धांत सार ग्रंथ है, वहां से ये प्रमाण प्रस्तुत किए गए हैं। देखिए और भी सब प्रमाण ही प्रमाण प्रस्तुत कर रहे हैं। आगे कहते हैं, अतः जल का अभिषेक उद्देश्यानुकूल होने से विहित है। ये थोड़ा सा एक समझने जैसी बातें यहाँ कही है। आगे भी जब आएगा प्रकरण तो और विस्तार करेंगे इस बात का। भगवान का अभिषेक जल से किया जाता है। सब जगह पर जल जल शब्दों के प्रयोग यहाँ किए गए हैं। एवं किया जाता है, विहित भी है, किया भी जाता है तथा करना चाहिए जल से अभिषेक। और पंचामृत अभिषेक उद्देश्य से प्रतिकूल होने के कारण त्याज्य है। अब ये कितना स्पष्ट शब्दों में महाराज साहब ने यहाँ कह दिया है, हेतु दे दिया है उसका। हेतु क्या दिया उन्होंने? उद्देश्य से प्रतिकूल होने से त्याज्य है पंचामृताभिषेक।
उद्देश्य क्या था आपका, पहले ये नक्की करो। भगवान की प्रक्षाल का उद्देश्य क्या था? प्रश्न खड़ा होता है इस तरह का कि उद्देश्य तो ये है कि प्रति की शुद्धि बनी रहे, इसके अलावा और कोई उद्देश्य नहीं है। बाहर में प्रक्षाल का उद्देश्य इतना समझना चाहिए कि अपने परिणामों में निर्मलता बनी रहे। साक्षात श्री जिनेंद्र देव को स्पर्श करने का एक अवसर मिल रहा है, ऐसा यहाँ कहना चाहते हैं, लेकिन वो उद्देश्य से प्रतिकूल है। क्या पंचामृत, क्या जरूरत है उसकी, इसलिए वो त्याज्य है, ऐसा यहाँ कह रहे हैं। अति विस्तार मैं इस पंचामृत के निषेध संबंधी यहाँ नहीं कर रहा हूँ, आगे कहीं प्रकरण आएगा तो चर्चा करेंगे, लेकिन इतनी बात जरूर कहूँगा भैया, उस अभिषेक में बहुत प्रकार से हिंसा बनती है, बहुत प्रकार से जीवों की विराधना होती है, बहुत जीवों की उस पंचामृत में उत्पत्ति होती है, और कितने चिकनाई होती है वहाँ, मिठास होती है वहाँ, रस वगैरह होते हैं। और अभी तो पंचामृत नहीं, अभी तो न मालूम कितने कितने से होने लगे हैं। माने इतना होने लगा है, इतना होने लगा है, पूरे देश में रंगों से अभिषेक होने लगा है। केसरिया रंग से हो रहा है, कहीं हरे रंग से हो रहा है, कहीं सफ़ेद रंग से हो रहा है, कहीं दूध दही से, और न मालूम क्या क्या तिरंगे अभिषेक हो रहे हैं, बहुत बहुत तरह के। अरे वो सब और कैसे बनते हैं, फूलों से हो रहे हैं, जिनमें साक्षात रस जीव चलते हुए दिखाई दे रहे हैं। सच्ची घटना बतला रहा हूं मैं। अभी जो 108 फीट की प्रतिमा बनी, कहाँ पे, अपने मांगी तुंगी में, और उसके बाद में अभिषेक हुआ उसका, मतलब सच्ची घटना है बिल्कुल। उसके करीब 2 महीने बाद, हम तो कब गए थे ध्यान नहीं है, अपन ने भी देखा था शायद, और औरों से भी सुना मैंने। 2-3 महीने बाद जो लोग वहाँ गए, 2-3 महीने बाद भी वो जो पंचामृत अभिषेक हुआ था, वो बहता हुआ जिन नालियों में था, वहाँ नालियों में कीड़े चलते हुए, नालियों में भरे हुए, वहाँ जीव ऐसे उत्पन्न हो गई। आप कल्पना नहीं कर सकते हो क्या स्थिति होगी, कितने जीवों की विराधना, कितने जीव, आप उसे अपनी आंखों से देख नहीं सको, ऐसी ऐसी स्थिति। कहाँ बहेगा वो दूध, कहाँ जाएगा वो बह बह करके, कहाँ जाएगा वो रस जो श्री जी के मस्तक पर डाला जा रहा है। जो गन्ने का रस आपने डाल दिया, वो मीठा कहाँ तक बहता रहेगा, कब तक बहता रहेगा? सामने से लिख रहे हैं, बदबू आती थी, सड़ गया वो नालियों में, कहाँ तक पर्वत पर से ऊपर से कहाँ कहाँ से उनको कहाँ साफ करेगा, कौन करेगा, कौन कौन मेहनत करे, कौन क्या करे, कैसे करे और कैसे धुले और कैसे साफ हो।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं पिताजी स्वर्गीय श्री नागरदास जी टिम्बडिया एवं माताजी स्वर्गीय रीवा बहन जी टिम्बडिया की पुण्य स्मृति में उनकी पुत्र वधू श्रीमती रूपा जी टिम्बडिया एवं परिवार, राजकोट, गुजरात।